दोस्तों नमस्कार मैं हूँ गर और आप देख रहे हैं मेरा चैनल Girl's Life वीडियो पसंद आए मेरे मेरे पसंद आए तो एक Like जिरूर करेगा और चैनल पर नए है तो एक Subscribe जिरूर करेगा दोस्तो जैसे कि आप सब जानते हैं कि पहले जो Model आते थे वो BS4 थे पर अब जो BS6 आ चुकी है वो F5 Bikes है और जैसे ही इस Bikes का कोई सेंसर खराब होता है तो सेंसर खराब होने पर इस Bikes के अंदर मॉल फंक्शन लाइट जल जाती है अब जैसे कि आपको पता है अगर कोई सेंसर खराब होता है तो उसे ठीक करवाने के लिए आपको कंपनी में जाके आपको स्कैनर के दवारा उस लाइट को बंद करवाना पड़ जाता है पर इस वीडियो में मैं आपको मैंनोली या बीना स्कैनर के मॉल फंक्शन लाइट को कैसे बंद करते हैं और वो मैं आपको इस दिखाने वाला हूँ दोस्तो एक और जूरी बात जैसे कि देखा जाए बाकी कंपनी की बाइक में अगर कोई सेंसर खराब होता है तो उसमें मॉल फंक्शन लाइट बिलिंग करती है पर हीरो की बाइक में ऐसा नहीं है इसमें ये लाइट नहीं बिलिंग करती तो चलिए दोस्तो अब मैं आपको पूरा दिखाता हूँ कि इसमें ये मॉल फंक्शन लाइट कैसे बंद करी जाए तो वीडियो एंड तक जरूर देखना तभी आप समझ पाएंगे तो देखिए दोस्तो अभी मॉल फंक्शन लाइट जल रही है और दोस्तो बाइक को हम जैसे ही स्टार्ट करते हैं तो ये लाइट बंद हो जाती है बाइद वे दोस्तो ये मॉल फंक्शन लाइट है और मान लीजिये तो दोस्तों अभी मैं आपको नीची engine के पास एक sensor दिखाता हूँ तो ये है आपका temperature sensor और मान लीजिये किसी कारण वर्च ये sensor आपका खराब हो जाता है और जैसे ही इस sensor की मैं wire hurt आता हूँ तो आप देखिएगा उपर जो light है मौल फंक्शन लाइट वो अपने अप 10 सेकंड के अंदर जल जाएगी तो दोस्तों अभी हम उपर खड़े हो के देखते हैं कि लाइट जलिक नहीं तो यहाँ पर देख सकते हैं आप लाइट जल चोकी है जो मौल फंक्शन लाइट है तो दोस्तों अब बरी है कि अगर आपक वाइर को अच्छे तरीके से दुबारा उसी तरह से लगा देता हूँ जिस तरह मैंने इसको खोला था तो अब मैं इसको अच्छे से बंद करने लगा हूँ तो यह हमारी हो गई पूरी अच्छे तरीके से वाइर अटेच तो अब अगला परस्वास हम करते हैं तो दोस्तो तो फिर से दुबारा से बाइक को switch off करना है और कम से कम 2 second रुकना है और फिर आपको दुबारा से switch on करते ही बाइक को start करना है तो ये light फिर भी नहीं जाएगी अब आपको दुबारा से वही तरीका अपनाना है और दुबारा से अपना बाइक को off करके और दुबारा से अपने बाइक को starting करना है तो दोस्तो आब यहां देख सकते हैं मैंने अपने बाइक को दुबारा start करा है और लाइट अभी भी फिर नहीं गई तो करना क्या है तो आपको तीसरी या चोती बार जब आप यह č्रिग अपनाएंगे तो देखी आप मॉलफंक्शन लाइट अपने आप यहां से चले जाएगी तो दोस्तो आप देख सकते हैं अब यहां पे मॉलफंक्शन लाइट बिलकुल अपने आप वापिस चले गई है और बिल्कुल भी जल नहीं रही और मैंने अपना बाइक स्टार्ट करके रखा हुआ है तो दोस्तो ऐसे ही आपको बाइक को कम से कम दो सेकिंड ओन ओफ करके तीन से चार बार ऐसे ही ट्रिक करना होता है तो इसकी लाइट अपने आप ही चली जाएगी तो दोस्तो देखा आपने किती असानी से हमने घर बैटे ही आपको दिखा दिया कि आप इसको लाइट को कैसे बंद कर सकते हैं तो दोस्तो इसी तरह ही जो है हीरो की सारी बाइक की मॉल फंक्शन लाइट को आप असानी से घर बैटे ही अपने आप बंद कर सकते हैं और आपको company में जाने की जूरत नहीं पड़ेगी तो ये मैंने आपको manually करके दिखाया है hope आप सबको अच्छे तरीके से समझ लग गई होगी तो अगर आपके पास भी BS6 bike है तो आप भी अपने आप try कर सकते हैं जैसे कि मैंने आपको करके दिखाया है तो आपको easily पता चल जाएगा और आने वाले time में अगर कोई ऐसी problem आती है तो आपको ये परिशानी से हल मिल जाएगा hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो एक like जिदूर करीगा तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार